Hey guys welcome to tech with Bihari मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट को आप जो है गूगल अकाउंट पे डाल सकते हैं। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप जो है अपने कॉन्टैक्ट को गूगल अकाउंट पे डालते हैं तो आपको इससे क्या बेनिफिट होने वाले हैं। तो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम आपको हर चीज़ जो है स्टेप बाय स्टेप करके दिखाएंगे, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और कहीं भी कोई डाउट रह जाता है आपको इस वीडियो रिगार्डिंग तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए हुए। सो, सबसे पहले हम ये आपको बता देते हैं कि अगर आप जो है अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट को गूगल अकाउंट पर रखते हैं तो उससे आपको क्या बेनिफिट होने वाला है। मान के चलिए खुदा ना खास्ता आपका जो मोबाइल है वो खो जाए या चोरी हो जाए या उसमें किसी तरह का जो है खराबी हो जाए जिसके कारण जो है वो ओपन नहीं हो रहा है, तो अगर आप गूगल अकाउंट पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल के रखते हैं और उसके बाद आप जब भी कोई नया फ़ोन लेंगे तो वहाँ पर आप जो है वो नंबर को सारे को रिकवर कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा बेनिफिट हो जाता है, आप जो है आपका जो भी इम्पोर्टेंट नंबर है वो डिलीट नहीं होगा। सो चलिए हम बता देते हैं अब कि आप जो है कैसे अपने फ़ोन के नंबर को, सारे नंबर को जो है अपने गूगल अकाउंट पे ला सकते हैं। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा लास्ट में कि आप जो है अगर नया फ़ोन लेंगे तो उसमें ये नंबर को कैसे अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव करेंगे। सो वीडियो के साथ बने रहिए। तो चलिए यहाँ से हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के जो है कॉन्टैक्ट वाला ऐप होता है, जहाँ से हम कॉन्टैक्ट देखते हैं, शो होता है हमारा, या नया कॉन्टैक्ट भी हम वहाँ से ऐड करते हैं, तो वो कॉन्टैक्ट जो है आप सबसे पहले ओपन कर लेंगे। ये हर एक के फ़ोन में रहता है, देखिए मेरे में भी है। आप सबसे पहले ये सर्च करके इसको ओपन कर लेंगे। सो यहाँ से हमने जो अपने फ़ोन का कॉन्टैक्ट है वो ओपन कर लिया। यहाँ पे देखिए मेरे पास कुछ कॉन्टैक्ट है जिसको हम यहाँ पे शेयर करना चाहते हैं, मतलब कि गूगल के अकाउंट पे रखना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको वो कॉन्टैक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिससे आप गूगल अकाउंट पे शेयर करना चाहते हैं। तो इसके लिए आप जो है यहाँ पे इस पे जैसे इसे हमें शेयर करना है, इस पे हम थोड़ा सा क्लिक करके रखेंगे तो ये टिक आउट हो जाएगा। इस हिसाब से यहाँ पे आप सारे को जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। आप में ऑल सेलेक्ट का ऑप्शन कहीं पे आ जाएगा। मेरे में फ़िलहाल ऑल सेलेक्ट के लिए यहाँ से आएंगे और देखिए सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन आ जाएगा। अगर हम सारे कॉन्टैक्ट को डालना चाहते हैं अपने गूगल अकाउंट पे तो आप जो है सारे को सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो कोई ख़ास कॉन्टैक्ट को ही सिर्फ चाहते हैं कि नहीं मेरे पास ये जो कॉन्टैक्ट है यही हमारे लिए ज़रूरी है, तो आप जो है वो कॉन्टैक्ट यहाँ से सेव कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पे कुछ इतना कॉन्टैक्ट को हमने जो है सेलेक्ट कर लिया है। तो सबसे पहले आप वो कॉन्टैक्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे जिससे गूगल अकाउंट पे डालना चाहते हैं। ओके, उसके बाद आपके स्क्रीन पे जो है शेयर का ऑप्शन आएगा, जो शेयर का हमारा लोगो होता है। नहीं अगर आपको आ रहा है तो यहाँ पे आपको ट्रिपल डॉट का ऑप्शन आएगा।
तो यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन मिलेगा। कुछ की कंडीशन में क्या होता है, डायरेक्ट नीचे में ही शेयर का जो है ऑप्शन आ जाता है, तो आप उस शेयर पे क्लिक करेंगे। चलिए मेरे में जो है ट्रिपल डॉट पे आने के बाद यहाँ से शेयर का ऑप्शन आ रहा है, देखिए इस शेयर पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे सामने इस तरह का टैप टॉपअप ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना होगा जो कि हमारा होगा सेव टू ड्राइव। तो यहाँ पे आपको गूगल ड्राइव में सेव करना है इसको सबसे पहले। तो यहाँ पे एक ऑप्शन ढूंढ लीजिए सेव टू ड्राइव, मेरे में देखिए दूसरे नंबर पे है, तो हम सेव टू ड्राइव पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने देखिए इस तरह का जो है टॉपअप ओपन हो जाएगा। तीन इन्फॉर्मेशन मिलता है। सबसे पहले आप डॉक्यूमेंट का जो टाइटल है, नाम है, वो यहाँ से आप जो है चेंज करेंगे। चलिए इसे हम पूरा कट करके हम यहाँ पे विवेक करके सर्च कर लेते हैं, मतलब सेव कर लेते हैं। अकाउंट में आप किस अकाउंट पे इसे जो है डालना चाहते हैं, अपने कॉन्टैक्ट को सेव करना चाहते हैं, गूगल अकाउंट यहाँ से आप चूज कर लेंगे। इस पर क्लिक करके आपके फ़ोन में वो सारे अकाउंट आ जाएगा जो कि होगा। यहाँ से आप नीचे जो है फोल्डर चूज कर लेंगे, नहीं तो जो फोल्डर सेलेक्ट है उसी में रहने देंगे। देखिए मेरे में माई फोटो में है तो हम माई फोटो में ही रहने दे रहे हैं। और इसके बाद नीचे हमको यहाँ से सेव का ऑप्शन मिल रहा है, तो हम सिंपली इस सेव पे क्लिक करेंगे। हमारा जो फाइल है वो प्रिपेयर हो रहा है सेव के लिए। तो सबसे पहले आपको ये प्रोसेस करना है। पहला नंबर कि आप अपने कॉन्टैक्ट को गूगल ड्राइव पे सेव करेंगे इस तरीके से। यहाँ से स्क्रीन को नीचे की तरफ लाएंगे तो देखिए हमारा जो फाइल है वो अपलोडेड हो गया है। एक फाइल हमने यहाँ पे बनाया था। तो इस तरीके से जो है दोस्तों आप अपने फ़ोन के contact ko गूगल contact पे डाल सकते हैं। ये आपके contact में जो है सेव हो गया, गूगल अकाउंट पे जो है सेव हो गया। लेकिन यही बात हमारी ख़त्म नहीं होती। अगर आप वीडियो देखने आए तो आपको हम पूरी इन्फॉर्मेशन दे के जाएंगे। सो वीडियो में अब हम आपको बताते हैं कि अगर आप जो नया फ़ोन लेंगे तो उसमें कैसे जो है इस contact को लाएंगे अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में। चलिए हम वो डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको नया फ़ोन में क्या करना है, गूगल ड्राइव जो है उसमें आना है। मान के चलिए मेरे पास यही एक नया फ़ोन है जिसमें जो है हम अपने गूगल अकाउंट से contact लाना चाहते हैं। सबसे पहले हमने गूगल अकाउंट पे रख लिया, अब हम गूगल अकाउंट पे जो है लाना चाहते हैं नया फ़ोन में। तो नए फ़ोन में आप जो है गूगल ड्राइव ओपन करेंगे। गूगल ड्राइव ओपन करने के बाद आपको साइन इन करना है उस अकाउंट से जिस अकाउंट पे आप जो है अपना contact अपलोड किए थे, सेव किए थे। तो उस अकाउंट से सबसे पहले यहाँ पे आप साइन इन कर लेंगे। और अगर आपने साइन इन कर लिया एक से ज़्यादा अकाउंट तो यहाँ से आप क्लिक करके वो अकाउंट चूज कर लेंगे जिस पे आपका जो है contact अपलोड हुआ था। तो यहाँ पे मेरे पास यही अकाउंट था जो मैंने अपलोड किया था। उसके बाद आपने किस फोल्डर में किया था वहाँ पे वो चूज कर लेंगे। मेरे केस में माई फ़ोटो का जो फोल्डर था उसमें था, तो हम इस माई फ़ोटो पे क्लिक करेंगे। देखिए इसमें आप जिस नाम से सेव किए होंगे वो आ जाएगा। उसके लास्ट में आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि डॉट भी सी एफ करके लगा होगा। तो यहाँ से आप जो है ये मेरा contact है, contact वाला फाइल, तो हम यहाँ से इसको अपने डिवाइस में सबसे पहले सेव करेंगे। ये सारे काम आपको नया वाले फ़ोन में करना है। तो इसे सेव करने के लिए इसके नीचे में देखिए ट्रिपल डॉट का ऑप्शन मिल रहा है, इस ट्रिपल डॉट पे आएंगे।
और यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो देखिए यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। सो हम इस डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। देखिए हमारा जो फाइल है वो डाउनलोड होना शुरू हो गया। नीचे भी आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, मेरा जो एक फ़ाइल है वो डाउनलोड हो गया। चलिए हम अपलोड वाले को हटा देते हैं और बैटरी लो वाले को भी हमने यहाँ पे हटा दिया। हो गया, मेरा ये जो फाइल है वो डाउनलोड हो गया है नए वाले फ़ोन में। अब काम आती है इसको हमें अपने कॉन्टैक्ट में लाने का। कॉन्टैक्ट में लाने के लिए आप नए फ़ोन में क्या करेंगे, अपने कॉन्टैक्ट वाला जो ऐप है उसको ओपन करेंगे। सो यहाँ से हम ओपन करते हैं। चलिए सेलेक्टेड वाले को, सॉरी हमने यहाँ से हटा दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको वो कॉन्टैक्ट लाना है तो आपको यहाँ पे ट्रिपल लाइन का ऑप्शन आएगा या आपको यहाँ पे ट्रिपल डॉट का ऑप्शन आएगा। दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन दिखेगा तो उस पर क्लिक करना है। यहाँ से चलिए हम ट्रिपल लाइन का ऑप्शन आ रहा है, हम इस पर आएंगे। थोड़ा सा स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा। सेटिंग पे आने के बाद थोड़ा सा स्क्रीन को और स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो देखिए इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का ऑप्शन यहाँ पे हमको मिलता है। तो यहाँ से जो है हम इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे। कई के केस में क्या होता है, ये सारा जो प्रोसेस है वो ट्रिपल डॉट पे आएंगे तो वहीं पे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का ऑप्शन आ जाता है, तो वहाँ पे आप जो है वो भी क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि सेटिंग में आके आप जो है इंपोर्ट पे क्लिक कीजिए। यहाँ से हम चलिए इंपोर्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट जो है अपने डिवाइस से लाना है। डिवाइस से लाने के लिए आपको इंटरनल शेयर्ड स्टोरेज का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे। मतलब कि हमने जो फाइल सेव किया था वो हमारे फ़ोन में सेव हुआ है इंटरनल शेयर्ड में, तो हम इंटरनल वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और हम इसे कहाँ सेव करना चाहते हैं वो हमको यहाँ से चूज करना है। तो हम इसे फ़ोन के कांटेक्ट में सेव करना चाहते हैं या किसी भी ईमेल आईडी पे सेव करना चाहते हैं, वो ऑप्शन हमको यहाँ पे दिया जा रहा है। मान के चलिए हम फ़ोन में ही इसको सेव करना चाहते हैं तो हम यहाँ से वो चूज कर लेंगे। अगर आप ईमेल आईडी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपके डिवाइस के अंदर जो भी भी कार्ड वाला ऑप्शन होगा, डाटा होगा, वो सारे डाटा आपको यहाँ पे सर्च करके देगा ये सिस्टम ऑटोमेटिक। देखिए मेरे पास जो है एक फाइल था ऑटोमेटिक, यहाँ पे ये जो है इंपोर्ट हो गया है। ये हमारे डिवाइस में देखिए इसको नीचे की तरफ लेके आएंगे, हमारा जो है इंपोर्ट, इंपोर्ट वाला ये इंपोर्टिंग का ऑप्शन देख रहे हैं, फिनिश हो गया है। तो जो भी आपका कॉन्टैक्ट था यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपके डिवाइस में एक से ज़्यादा इंपोर्ट वाला फाइल वहाँ पे ओपन होता है, डॉट वी सी एफ वाला जो फाइल एक से ज़्यादा आएगा तो वहाँ पे आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, नहीं तो आपके डिवाइस में वो सारे कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए हमने आधार नंबर करके यहाँ पे एक जो है पहले से एक सेव था, अब हम इसे इंपोर्ट किए हैं। यहाँ पे आपको वैसे ऊपर में भी मैसेज आ जाएगा, नहीं तो यहाँ पे आप देखिए आपका दो कॉन्टैक्ट यहाँ पे मेरे में दिख रहा है। सो इस तरीके से जो है दोस्तों आपने फुल वीडियो देखा कि कैसे जो है हम गूगल अकाउंट पे अपना नंबर रखते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर, और साथ ही उस नंबर को कैसे हम नए फ़ोन में ट्रांसफ़र करेंगे। वीडियो में कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप हमसे डायरेक्ट कमेंट करके पूछ सकते हैं, और ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।